नमस्कार, BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। आइए नजर डालते हैं आज की खबरों की ओर। खातेगांव मंडी व्यापारियों के द्वारा एक आदिवासी किसान के साथ मारपीट की गई। मारपीट ही नहीं बल्कि पिस्टल लगाकर जान से मारने की धमकी दी गई और गाली गलौज कर जाति सूचक शब्दों से अपमानित किया गया। आदिवासी किसान अल्केश उइके के द्वारा बताया गया कि मैंने खातेगांव मंडी में चने की ट्रॉली लेकर आया था। वह मेरी ट्रॉली व्यापारियों के द्वारा कम भाव में खरीदी गई। मुझे भाव समझ में नहीं आया तो मैंने मेरी ट्रैक्टर ट्रॉली घर लेकर आ रहा था। व्यापारियों ने मुझे बीच मार्केट में रोक लिया और मेरे साथ मारपीट की और पेट में पिस्टल जान से मारने की धमकी दी और मुझे मारते मारते मंडी ले गए, जिसे मेरी सूचना मेरे घर वालों को मिली तो मेरे घर वाले आए एवं मेरे घर रिपोर्ट लिखवाने थाने गए तो वह हमारी रिपोर्ट नहीं लिखी गई। दूसरे दिन जैसे ही किसान संघ के नेताओं को इसकी सूचना मिलते ही थाने का घेराव कर चक्का जाम कर दिया। किसान नेता किशोर गोले के द्वारा बताया गया कि आए दिन खातेगांव के मंडी व्यापारियों के द्वारा किसानों को प्रताड़ित किया जाता है, जिसकी सूचना मेरे द्वारा खातेगांव थाना प्रभारी को तीन चार बार दे दी गई थी। आज फिर मेरे किसान भाई के साथ घटना घटी। अगर हमारे किसान भाई की रिपोर्ट नहीं लिखी जाती है और इन दबंगई व्यापारियों के ऊपर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं की जाती है तो हम चक्का जाम नहीं हटाएंगे। एसडीओपी एवं एसडीएम को सूचना मिलते ही किसानों के बीच में पहुंचे और किसानों को आश्वासन दिया गया कि दबंगइयों पर कार्रवाई की जाएगी, आप हवाई चक्का जाम हटा ले। एसडीओपी के आश्वासन से किसानों ने चक्का जाम हटा लिया और फिर खातेगांव थाने में दबंगइयों के खिलाफ कई धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया। BCN NEWS के लिए देवास से महेश वारिवा के साथ अरुण उइके की खास रिपोर्ट। देवास के कन्नौद थाना क्षेत्र के ग्राम बामनी खुर्द में बुधवार सुबह एक ही समाज के दो पक्षों में एक हजार पाँच सौ रुपए के लेन देन की बात पर विवाद हो गया और विवाद इतना बड़ा कि तलवार कुल्हाड़ी से हमला कर दिया, जिससे तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। घायलों में मान खां उम्र 70 साल निवासी बामनी, रमजान पिता मान खान निवासी बामनी गंभीर रूप से घायल हो गए। ग्राम बामनी खुर्द में घटना के बाद कोहराम मच गया। सूचना मिलने पर 108 व कन्नौद पुलिस मौके पर पहुंची और घायलों को सिविल अस्पताल कन्नौद पहुंचाया गया, जहां डॉक्टरों ने प्राथमिक उपचार पश्चात गंभीर घायलों को इंदौर रेफर कर दिया गया। कन्नौद पुलिस ने फिरियादी रईस खान पिता मान खान निवासी बामनी खुर्द की रिपोर्ट पर जांच आरोपी के खिलाफ प्रकरण दर्ज किया गया, जिनमें आरोपी अकबर पिता इंदु खा, सफदर पिता अकबर, हैदर पिता अकबर, सबीर पिता अकरम एवं जमाई खान निवासी बिच्छुकुआ के खिलाफ धारा 307, दो सौ चौरानवे, 330, 506 में अपराध पंजीबद्ध कर आरोपी की तलाश प्रारंभ की है। BCN NEWS के लिए देवास से अरुण उइके की खास रिपोर्ट। देश भर में महाशिवरात्रि की धूम है। शिवरात्रि पर्व के अवसर पर आज उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर में तड़के तीन बजे विशेष पंचामृत अभिषेक और भस्मारती पूजन किया गया। बाबा के दर्शन के लिए देश के कोने-कोने से श्रद्धालु महाकाल मंदिर में पहुंच रहे हैं।
आज प्रातः तीन बजे बाबा महाकाल की भस्मारती की गई। इससे पहले बाबा को पंचामृत अर्थात दूध, दही, घी, शक्कर व शहद से नहलाया गया। तत्पश्चात चंदन का लेपन कर सुगंधित द्रव्य चढ़ाए गए। बाबा की प्रिय विजया से भी उन्हें श्रृंगारित किया गया। इसके पश्चात बाबा को श्वेत वस्त्र उड़ाए गए और फिर प्रारंभ हुई बाबा को भस्म रमाने की प्रक्रिया। भस्मीभूत होने के बाद झांझ मंजीरे, ढोल नगाड़े व शंखनाद के साथ बाबा की भस्मारती की गई। यहाँ भस्म आरती में श्रद्धालुओं के प्रवेश पर प्रतिबंध था। भस्म आरती संपन्न होने के बाद श्रद्धालुओं का दर्शन होने हेतु प्रवेश शुरू कर दिया गया।
शिवरात्रि पर्व मनाया जा रहा है महाकालेश्वर मंदिर में और आज भगवान की ढाई बजे पट खोलकर भगवान की दिव्य श्रृंगार और दिव्य पूजा की गई और भस्म आरती भी भगवान की दिव्यता से की गई। वो भस्म आरती संपन्न हुई है। आम भक्तों को दर्शन प्रारंभ हुए हैं। अब सतत भगवान का 24 घंटे जल धारा, दुग्ध धारा अर्पण होगी। अभी सात दिन, आठ दिन से भगवान साकार स्वरूप थे, आज निराकार स्वरूप में रहेंगे और कल 12 बजे रात्रि की जो महापूजा के पश्चात भगवान को दूल्हा श्रृंगार के रूप में सजाया जाएगा और दिन की 12 बजे भगवान की भस्म आरती होगी।
देखिए बाबा महाकाल की नगरी बहुत पावन नगरी है और आज बहुत आनंद आया। महाशिवरात्रि का जो महापर्व है, इस महापर्व काल में आज रात्रि में जो भस्मा, भगवान की भस्मा आरती होती है, उसमें सभी दर्शनार्थियों के लिए कोविड के कारण प्रवेश निषेध है। इसी कारण जितने भी दर्शनार्थी हैं, हम भी सभी लोगों ने बाबा के दर्शन बैरीगेट से प्राप्त किए और बैरीगेट से ही बाबा के दर्शन प्राप्त करके हम अपने आप को बहुत ही भाग्यवान और धनवान समझ रहे हैं। और बाबा के ये आज की जो शिवरात्रि की झलक बाबा की हमको मिली है, हम उस झलक को पा करके बहुत ही पुण्य कमाया हमने बाबा की इस झलक से आज।
BCN news के लिए उज्जैन से मेहरुद्दीन कप्तान की रिपोर्ट। BCN news की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।